Hey everyone, welcome back to my channel recipes at random. चलिए आज बना लेते हैं ये गुजरात का फेमस Khaman Dhokla. देख रहे हैं क्या परफेक्ट जालियाँ आई हैं। बिलीव मी, रेसिपी बहुत ही आसान है, बनाने में कोई भी स्पेशल ट्रिक्स और टिप्स की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी ऐसी जालियाँ नहीं आती, इसका मतलब आप सही तरीके से dhokla नहीं बनाते। तो अगर आप एक बार सही तरीका सीख लेंगे ना, तो आपका dhokla बिल्कुल ऐसा ही परफेक्ट अंदर से जालीदार फूला हुआ बनेगा। और ये मैंने स्पेशल चटनी बनाई है, ढोकले के साथ ही जो बनती है वो वाली चटनी है। तो एंड को, वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना, चटनी बिल्कुल लास्ट में है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ले लिया है मैंने एक बड़ा बोल, उसमें डाल रही हूँ बेसन। तो जो बेसन आप खरीद के लाते हो ना कढ़ी वगैरह बनाने के लिए, बिल्कुल सेम वही बेसन है। और एक कप भर के लिया है मैंने, इस कटोरी से भी आप नाप करके ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेजरिंग कप से मैं इसलिए लेती हूँ कि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि कितना बेसन होगा। कटोरी का समझ नहीं आता, कभी किसी की कटोरी छोटी होती है, किसी की बड़ी होती है। तो मैंने इसलिए एक कप भर के ले लिया है बेसन। अगर वेट करो तो ये 125 से 130 ग्राम होगा। उसके बाद इसमें डालूंगी बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो हलवाई लोग डालते हैं, ये है सिट्रिक एसिड। इसको हिंदी में नींबू का फूल, नींबू का सत भी बोलते हैं। तो आपको लेना है आधा छोटा चम्मच। देखो मैं मेजरिंग स्पून, अगर आप नॉर्मल चम्मच से नापोगे तो इस तरह इतना आएगा, तो अपने हिसाब से देख करके ले लेना आधा छोटा चम्मच, ठीक। फिर आधा ही छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है। दो छोटे चम्मच मैं इसमें चीनी का पाउडर डाल रही हूँ। चीनी को मैंने ग्राइंड करके पहले से रखा हुआ था, डाल दिया है। थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ, करीब एक चौथाई चम्मच, बस इससे ज़्यादा मत डालना। उसके बाद डालेंगे इसमें ऑयल, तो दो छोटे चम्मच ऑयल मैं डाल रही हूँ इसमें। अपना नॉर्मल आप जो ऑयल खाते हो, सनफ्लावर ऑयल या जो भी, तो वो डाल सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे तरीके से, बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिक्स कर लो। अब इसमें पानी डालेंगे। अच्छा, रेशो ये है ना, जितना बेसन उतना ही पानी, उतना ही जाता है। अब कभी-कभी बेसन किसी का थोड़ा ज़्यादा पानी पी लेता है, थोड़ा सा कम, तो एक दो चम्मच का फ़र्क पड़ सकता है, वरना नॉर्मली जितना बेसन उतना ही पानी। तो मैंने एक कप ही पानी लिया था, उसको मैं थोड़ा-थोड़ा करके धीरे-धीरे करके डाल रही हूँ। और अच्छे से इसको मिक्स करते जाना कि जिसमें कोई भी गांठें वगैरह हैं, कुछ है, बिल्कुल ना रहे। ये मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से कंटिन्यूस इसको खूब अच्छे से मिक्स करना है, जिससे आपका बेसन बढ़िया तरीके से फूल जाएगा। ये देखो, तो बिल्कुल ये कितना मैंने ऑलमोस्ट पूरा पानी डाल दिया, करीब दो छोटे चम्मच पानी उसमें रह गया है। बिल्कुल सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर, मतलब मैं बताऊं आपको dhokla बनाना बहुत ही आसान है। पाँच मिनट लगता है ये सारे काम करने के लिए, और बीस मिनट घड़ी देख करके आपको इसको कुक करना होता है। बस पच्चीस मिनट में आपका dhokla तैयार हो जाता है। ये देखो दो चम्मच पानी मैंने बचा लिया, इसको मैं यूज़ करूँगी, इसको मैं यूज़ करूँगी, इसको मैं साइड में रख देती हूँ। और आपको अब ढोकले, इसको जो बैटर है ना, इसको कवर कर देना है और छोड़ देना है करीब पंद्रह मिनट के लिए। बेसन थोड़ा सा फूलता है, उसके लिए इसको छोड़ना। अच्छा, सिट्रिक एसिड देखो इस तरीके के डिब्बे में मिलता है मार्केट में, तो इसलिए मैंने आपको दिखा दिया कि आपको कोई दिक्कत ना हो, किसी भी ग्रॉसरी स्टोर में मिल जाएगा।
फिर ले लिया मैंने एक बड़ी कढ़ाई जिसमें मैं इसको स्टीम करूँगी। अब आप चाहो तो अपने स्टीमर में स्टीम कर ले सकते हो, आपके पास अगर ढोकला बनाने वाला है, नहीं तो आप नॉर्मली ऐसी कढ़ाई में भी इसे स्टीम कर सकते हो। मैंने दो ग्लास पानी डाल दिया है, अच्छे से मैं बॉईल आने देंगे। जब ढोकला जब तक रेस्ट कर रहा है तब तक पानी में बॉईल भी आ जाएगा अच्छे से। तो मैंने इसे कवर करके छोड़ दिया है मीडियम फ्लेम पर। और जिसमें आप ढोकला बनाओगे, स्टीम करोगे, तो आपके पास कोई भी थाली हो जिसमें साइड साइड में छोटी सी एजेस होती है ना, वो थाली ले सकते हो, कोई केक टिन हो, ऐसी जिसमें जिसमें भी साइड में ऐसी एजेस हो ना, बस वो वाली चीज़ आपने लेनी है। तो मेरे पास उस तरह की कोई थाली नहीं थी तो मैं ये इस तरीके का केक टिन ले ले रही हूँ। तो जो भी आपके पास टिन हो उसे आप ले सकते हो, कोई इस तरीके का केक टिन हो वो भी ले सकते हैं। अगर आपके पास थाली हो, जैसे पहले चलती थी ना वो थाली जिसमें साइड साइड में एजेस होती हैं, वो वाली थाली हो तो उसमें तो बहुत ही बढ़िया ढोकला बनता है। तो देखो हमारा करीब इसमें पंद्रह मिनट हो चुका है और हमारा बेसन भी देख लेती हूँ मैं, देखो कितना बढ़िया तरीके से मिक्स हो चुका है अच्छे से। उसके बाद हम इसमें लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में हम डाल देंगे ये इनो फ्रूट सॉल्ट। तो ये मैंने पूरा सैशे लिया है, इसमें से एक चम्मच मैं डाल रही हूँ, एक चम्मच, थोड़ा सा मतलब नाप के डालेंगे, एक चम्मच फ्रूट सॉल्ट। थोड़ा सा इसमें रह गया है, मैंने छोड़ दिया है वो एक चम्मच के करीब। और जो पानी बचा हुआ था ना, ये देखो पानी थोड़ा सा बचा था ना, बस वही पानी आपने इसके ऊपर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है बढ़िया तरीके से। फटाफट से इसको अच्छे से मिक्स कर देना। जो ये ऊपर से झाग झाग सा है ना, ये पूरा अच्छे से जो बेसन का घोल है ना उसके साथ अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। और आपका मिक्सचर देखोगे अचानक से फूलने लग जाएगा और हल्का फ्लफी सा हो जाएगा बिल्कुल। उसके बाद आपने इसे बहुत रेस्ट नहीं कराना है, बिल्कुल फटाफट से मिक्स करना है और फटाफट से आपने स्टीम करने के लिए इसे रख देना है। तो इसीलिए हमने सारी तैयारी पहले से करके रखी हुई थी, हमने इसको ग्रीस करके भी रखा था, हमने पानी भी मेरा बॉईल हो चुका है, बस इसको अब फटाफट से आपने डाल देना है, बहुत ज़्यादा इधर उधर रेस्ट नहीं करना। और ये अच्छे तरीके से, अच्छा थोड़ा सा छोटा पैन लोगे तो ढोकला आपका मोटा मोटा ऊपर की तरफ बढ़ेगा, थोड़ा सा अगर बड़ा पैन लेंगे तो आपका ढोकला थोड़ा पतला बनेगा और ज़्यादा मतलब स्पेस लेगा। तो वो अपने अकॉर्डिंग है, आप जैसे जैसे चाहो ऐसे बर्तन में स्टीम कर सकते हो। ये हल्का सा दो बार टैप किया और उसके बाद हम इसे रख देते हैं अपने पानी में बहुत ही केयरफुली, क्योंकि कढ़ाई है इस समय बहुत गर्म, बहुत ध्यान से निकालेंगे। अब इसके अंदर प्लेस कर देंगे एक रिंग, क्योंकि पानी में तो रख नहीं सकते ऐसे, तो इस, इस तरीके का स्टैंड तो मेरे ख्याल से आप सबके घर में होगा इस तरीके का स्टैंड, तो ऐसा रख दो स्टैंड। उसके बाद इसके ऊपर इसे प्लेस कर देंगे और इसे कवर कर देंगे। अच्छा ऐसी ढक्कन लगाना जिसमें देखना साइड से बहुत ज़्यादा स्टीम बाहर ना आए, पता चला सारी स्टीम बाहर ही आ गई और ढोकला अच्छे से कुक नहीं हो पाया। तो स्टीम बाहर ना आए और इसको 20 मिनट तक बिल्कुल खोल के देखना नहीं है आपने। अगर आपने खोला तो ढोकला आपका अच्छे से फूलेगा नहीं, तो इस बात का ध्यान रखना है। बिल्कुल 20 मिनट के बाद ही आपने इसको चेक करना है। ये देखो बिल्कुल बढ़िया से बहुत ज़्यादा स्टीम आ रही थी, तो मैंने आफ्टर 20 मिनट्स में आपको दिखा रही हूँ, क्या 22 23 मिनट्स हो गए हैं करीब।
और उसकी ये देखो बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमारा अंदर तक कुक हो गया है dhokla. बस मैंने गैस ऑफ कर दी है। अब इसको निकाल लेंगे बहुत ही ध्यान से, क्योंकि इस समय ये जो टिन है ये भी बहुत गर्म है, कढ़ाई भी आपकी बहुत गर्म है, तो बहुत आराम से इसे निकाल करके रख दो। कितना बढ़िया कलर आया है ना। बस इसको थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। इसके बाद बनाएंगे हम इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा तड़का और चटनी भी मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही बढ़िया चटनी मैं इसके साथ बताऊंगी। और ये बेसन का dhokla है, बिल्कुल इसमें मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है, वो बना के देखना, इसका टेस्ट और इसका जो लुक है बिल्कुल मार्केट वाला आता है, मतलब उससे भी ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा। क्योंकि इसमें देखिए, इसमें आप शुगर अपनी मर्ज़ी से बैलेंस कर लग-, कर सकते हैं। जो लोग कम शुगर खाते हैं वो कम डाल सकते हैं। ये देखो जाली देख रहे हो अंदर से कितनी बढ़िया जाली आई है। मैं भी आपको पास से दिखाती हूँ, ऊपर से देखो, ये देखो कितनी बढ़िया जाली आई है। और ये देखो साइड से देखो, ये मैं आपको कट करूँगी ना तब आपको इसके अंदर की जालियों का पता चलेगा, बिल्कुल बढ़िया। और इसमें जब आप इसके ऊपर पानी डालोगे ना, जो ढोकले का स्पेशल पानी बनता है, बनता है तड़के वाला, तो इसकी जालियों के अंदर पानी चला जाएगा और ये dhokla और ज़्यादा मोटा और फूल जाएगा। अभी तो इसके अंदर पानी नहीं किया ना, ढोकले को जब अच्छे से पानी पिलाया जाता है तो वो और ज़्यादा फ्लफ़ी फूला हुआ सा, इसके अंदर छोटी छोटी से जो जालियाँ आ गई ना, मैं आपको वो जालियाँ भी बिल्कुल पास से दिखाती हूँ, तब आपको समझ आएगा। ये देखो, दिख रही हैं ये जालियाँ, कितनी बढ़िया जालियाँ आई। अब ये जालियाँ और बड़ी-बड़ी हो जाएंगी, जैसे आप इसको पानी पिलाओगे ना, ये जालियाँ और बड़ी-बड़ी हो जाएंगी, तब आपको और ज़्यादा ये मोटा दिखाई पड़ेगा। ये अभी तो इस तरह दिख रहा है, उसके बाद आप इसको पानी पिलाने का काम करते हैं तो इस तरह से अपने मैंने कट करके रख लिया। अब ये dhokla गर्म ही है हल्का, ठीक है, इसे रख दे साइड में। और फटाफट से हम लोग बना लेते हैं अपना तड़के वाला पानी, बढ़िया मस्त, वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो जब तक आप इसके ऊपर पानी वो नहीं डालोगे ना तड़के वाला, तब तक इसमें स्वाद नहीं आएगा। और इसमें मैंने डाल दिया है एक पैन में करीब दो चम्मच ऑयल, तड़का लगाएंगे। और इसमें डालूंगी मैं अपने सरसों के दाने। तो आप सरसों भी डाल सकते हो, जो छोटी वाली राई आती है ना वो भी ऐड कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी यू हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं करीब एक चम्मच के करीब मैं इसमें सरसों के दाने डाल रही हूँ। ये देखो अच्छे से तब ये चटकने लग जाएगा ना, तब इसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च। तो हरी मिर्च कम से कम चार से पाँच डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे मैंने सेंटर से स्लिट करके डाल दी है। करी पत्ता डाल लो, खूब सारे करी पत्ते डाल दिए हैं मैंने, अब दस बारह होंगे करीब, छोटे छोटे वाले करी पत्ते हैं। उसके बाद डालेंगे इसमें तिल। तिल बड़ा अच्छा लगता है, हो तो ज़रूर से डालना। तो एक छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें तिल ऐड कर दिया। वैसे तो मेरे पास तिल जो ये था ये रोस्टेड वाला था, मैं रोस्ट करके रख लेती हूँ तो ख़राब भी नहीं होता हल्का सा। तो आपके पास कच्चा वाला हो वो भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर तीन चौथाई कप पानी, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम, उतना मैंने पानी इसमें ऐड कर दिया। अगर आप ज़्यादा dhokla बना रहे हो तो ज़्यादा पानी ऐड कर लेना, इसी की क्वांटिटी को बढ़ा मतलब डबल कर लेना अगर आप ज़्यादा बना रहे हो। उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच शुगर। अच्छा, इतनी शुगर बिल्कुल नॉर्मल थी, अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा मीठा पसंद करते हो दो चम्मच शुगर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा चम्मच शुगर डाली है, थोड़ा सा नमक डाला है करीब आधा छोटा चम्मच, और इसको अच्छे से, अच्छा मैंने शुगर पाउडर डाला है तो ये तुरंत का तुरंत डालते ही से ही मिक्स हो गया। और इसमें हम नींबू का जूस डालेंगे, पर अभी नहीं डालेंगे, गैस ऑफ करने के बाद थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा तब डालेंगे।
ये देखो, बिल्कुल गैस ऑफ़ करने के बाद ही डालना, पहले से डाल दोगे तो कड़वा हो जाएगा। उसके बाद ये डाल दिया मैंने आधे नींबू का जूस पूरा ऐड कर दिया है, अच्छे से मिक्स कर लो। अच्छा अब तड़का बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा क्योंकि मैंने शुगर पाउडर ऐड किया है। अगर आप नॉर्मल शुगर ऐड करते तो थोड़ा सा आपको टाइम लगता क्योंकि शुगर को आपको गलाना था। उसके बाद ये तड़का धीरे धीरे से आपने ढोकले को आपने पिलाना है पूरी तरीके से। ये देखो, कोई जो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उनके ढोकले पे ऐसे येलो येलो से स्पॉट्स आ जाते हैं, रेडिश स्पॉट्स आ जाते हैं। देखो कहीं कोई स्पॉट्स नहीं आए, कितना परफेक्ट कलर आया है ढोकले का, बहुत ही अच्छा ढोकला बनता है। एक बार ज़रूर से ट्राई करना, यही वाली रेसिपी ट्राई करना और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाना। मतलब ऐसा कुछ मुश्किल तो है नहीं, बस आपने स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना, इसको पानी अच्छे से पिलाना है और तुरंत ही मत खाने लग जाना पानी डालने के बाद में। आराम से इसको पंद्रह बीस मिनट ऐसे पानी डाल के इसको रेस्ट करने देना, ठीक है। पानी डाल के अच्छे से इसको रेस्ट, खूब सारा पानी, जितना पानी तड़का बनाया था ना पूरा का पूरा डाल देना। ऊपर से मैंने डाल दिया है ये कोकोनट, कोकोनट का टेस्ट अच्छा लगता है ना ढोकले में, तो इसलिए मैंने ऊपर से ऐसे कोकोनट डाल दिया है, था मेरे पास तो डाल दिया है मैंने। और इसको थोड़ा देर पानी के साथ में अच्छे से इसको भीग जाने देना, मतलब अंदर तक ये जो अंदर का स्पॉन्ज है ना ढोकले वाला, वो पूरा अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो बस फटाफट से चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक ब्लेंडर जार, उसमें डाल दिया है अदरक, छील के डालना एक इंच अदरक, चार मैंने हरी मिर्ची डाल दी है, खूब सारी धनिया डाल देना अच्छे से वॉश करके। उसके बाद आपको पता है इसमें ढोकला डालना है, ढोकले की चटनी में ढोकला ज़रूर से पड़ता है। तो मैंने दो ढोकले बनाए थे, तो एक ढोकले के मैंने कुछ टुकड़े इसमें ऐसे करके ऐड कर दो, मतलब समझ लो दो बड़े टुकड़े। उसके बाद डालो थोड़ा सा नमक, करीब आधा छोटा चम्मच, एक चम्मच इसमें मैंने डाल दी है चीनी, पिसी वाली ही मैं यूज़ कर ले रही हूँ, और डालेंगे इसमें पानी। उसके बाद इसमें डाल देना है आपने नींबू का जूस।
तो नींबू का जूस बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस चटनी के लिए। फटाफट से इसमें स्क्वीज़ कर दो। उसके बाद हम इसे ब्लेंड कर लेंगे और बहुत ही मस्त चटनी बन करके रेडी हो जाती है। इसमें जो एक थिकनेस मिलती है ना, वो इस ढोकले की वजह से आती है। जो थिक सी चटनी दिख रही है ना, और क्या बढ़िया कलर आया है, इसे बनाओ। इसमें तड़के की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिना तड़के के ही सर्व की जाती है। इसे ढोकले के साथ बनाओ, खाओ, पियो, एंजॉय करो। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो ऐसी बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए। और बिलीव मी, ये ढोकले की रेसिपी बहुत ही बढ़िया है, मतलब इसे आप बना के देखना, आपका ढोकला बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। ऐसे ही अंदर से बढ़िया परफेक्ट जालियाँ आएंगी। बस पानी डाल के उसको थोड़ी देर के लिए, पानी मतलब कि तड़के वाला पानी को अच्छे से पिला करके आप उसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देना, और ज़्यादा फूल जाएगा, उसकी जालियाँ बड़ी हो जाएंगी। Thanks for watching, bye bye.